देश के अलग अलग राज्यों से लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक खाद्य मसालों के सरताज के नाम से पहचान हासिल करने वाले गोल्डी उद्योग समूह का अमृत महोत्सव आयोजित किया गया। वाराणसी के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर के ऑडिटोरियम में कार्यक्रम का बड़े ही हर्ष और उल्लास के साथ आयोजन किया गया। कार्यक्रम का उद्घाटन वाराणसी के आयुक्त कौशल राज जी शर्मा ने किया, जो मुख्य अतिथि के रूप में कार्यक्रम में शामिल हुए। आयुक्त ने कार्यक्रम को संबोधित भी किया और अपने संबोधन में आयुक्त ने गोल्डी मसालों की क्वालिटी की सराहना की, साथ ही प्रतिष्ठान की प्रगति की कामना की। उन्होंने अपने संबोधन में महिलाओं के किचन के लिए गोल्डी ग्रुप द्वारा नित्य नए उत्पाद प्रस्तुत करने की पहल की भी सराहना की है। कंपनी के संस्थापक निदेशक सुरेंद्र गुप्ता ने कहा है कि गोल्डी की प्रगति में हमारे वितरकों, विक्रेताओं, ग्राहक, सप्लायर्स और कर्मचारियों समेत सभी का पूरा सहयोग मिला है। गोल्डी ग्रुप के उत्पाद कानपुर जैसे शहर से निकल करके अपनी पहचान राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बनाने में सफल रहे हैं। कंपनी के निदेशक आकाश गोयनका ने बताया है कि कंपनी जल्द ही अपनी नई इकाई से उत्पादन क्षमता को 4 गुना करने जा रही है, जिससे बाजारों में गोल्डी उत्पादों की उपलब्धता को और भी विस्तार मिलेगा। तो वहीं निदेशक शुभम गुप्ता ने जानकारी दी कि गोल्डी मसाले ग्रुप को केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से कई बार पुरस्कृत किया जा चुका है। कार्यक्रम में अलग अलग राज्यों से आए हुए गोल्डी मसाले के वितरकों को उनके लक्ष्य हासिल करने के लिए अलग अलग सम्मान देकर के भी सम्मानित किया गया।
ये 7 तारे हैं, हो सके तो कार मिल जाए उसी बैठ के निकल भी जाए। चौथी पिपराइच, पांचवी।
गोल्डी मसाले का आज ये नेशनल मीट का आयोजन वाराणसी में किया जा रहा है और बड़ा ही फेमस लोकेशन जो रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर है वाराणसी का, भारत और जापान के सहयोग से जो बना है, उसमें इसका आयोजन किया जा रहा है। वाराणसी एक प्रेफर्ड डेस्टिनेशन है आज की तारीख में अलग अलग प्राइवेट कॉरपोरेट्स के द्वारा भी कार्यक्रमों के लिए, तो गोल्डी मसाले के द्वारा भी ये कार्यक्रम आज वाराणसी में किया जा रहा है। और परिवार और गोल्डी मसाले ग्रुप जो है वो वाराणसी के नाम से अछूता नहीं है। वाराणसी में जब ऑक्सीजन प्लांट्स की आवश्यकता थी तो आपने BLW में ऑक्सीजन प्लांट पूरा डोनेट किया था। कानपुर जैसे शहर में आप लोगों के इतने ज़्यादा कार्य होते हैं, चाहे शहर के लिए हों, चाहे हेल्थ डिपार्टमेंट के लिए हों, चाहे अन्य प्रयोजनों के लिए हों, और वाराणसी के लिए भी हमेशा आपने CSR के माध्यम से और अन्य अपने जितने भी पारिवारिक जो डोनेशंस होते हैं उनके माध्यम से मदद की है।
मैं सोम गोयनका गोल्डी मसाले का प्रारंभ अपने बचपन के मित्र भाई सुरेंद्र गुप्ता के साथ बहुत छोटी पूंजी से अपने पिताजी के आशीर्वाद से हमने किया था, जो कि आज भारत के लगभग सभी प्रांतों में फैल चुका है। हम मसाले, अचार, चाय, गुलाब जामुन मिक्स, नूडल, सॉसेज, सिवैयाँ, अगरबत्ती, धूप बत्ती वगैरह वगैरह के उत्पाद बनाते हैं। हमने इस बात की एक प्रकार से ओथ ली थी कि हम ऐसा कोई भी उत्पादन नहीं बनाएंगे जो शरीर को नुकसान करता हो। हम जो भी लाभ अर्जित करेंगे उसमें एक शेयर समाज की सेवा में ज़रूर लगाएंगे।
हमने एक उपहार योजना शुरू करी थी, उसका आज समापन था और लकी ड्रा था, जिसमें यहाँ के कमिश्नर साहब माननीय श्री कौशल राज जी शर्मा मुख्य अतिथि के रूप में पधारे और उन्होंने इस ड्रा को संपन्न कराया।
हम लोगों ने इसको 42 साल पूर्व इस आशा और विश्वास से प्रारंभ किया था कि सबके सहयोग से और ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करते हुए आगे बढ़ेंगे और एक समाज को, प्रदेश को, देश को एक अच्छा संदेश देंगे। उसमें आप सबके शुभकामनाओं से, आशीर्वाद से, उपभोक्ताओं के और गृहिणियों की शुभकामनाओं से गोल्डी अपने इस लक्ष्य को पूरा किया है। आज पिछला हमारा जो स्कीम समाप्त हुई है उसमें लगभग 11,000 पुरस्कार थे जिसकी घोषणा हुई। माननीय कमिश्नर महोदय ने उसका शुभारंभ किया और आज हम लोग नई स्कीम अमृत महोत्सव के नाम से लॉन्च करने वाले हैं।